बश्ताइं जो की 330 ml का होगा उसमें 10 चम्मच से भी जादा सक्कर होती है पर ये जानके आपको क्या मिलेगा World Health Organization के अनुसार हमें सिर्फ एक दिन में 6 से जादा चम्मच सूगर का इंटेक नहीं करना चाहिए और अगर हम एक दिन में 6 चम्मच से ज़्यादा सूगर लेते हैं तो वो हमारी सेहट केलिए बहुत जादा आनिकारक होता है और ऐसी बहुत सारी बाता हैं जो आपको कोका कोला के बारे में नहीं पता होंगी और कितना ज़्यादा harmful हो सकता है हमारे लिए कोका कोला पीना ये भी आपको अभी तक नहीं पता होगा पर इस वीडियो को देखने बाद आपको complete information मिल जाएगी कि कोका कोला पीने के बाद हमारी body में आखिर होता क्या है impact क्या पड़ता है कोका कोला पीने का हमारी body में तो सुरू करते हैं तो सबसे पहला question अगर कोका कोला में इतनी ज़्यादा सूगर होती है और हमको पता है कि हमें इतनी ज़्यादा सूगर नहीं लेनी है फिर भी हम उस सूगर को पी कैसे जाते हैं सबसे पहले ये जान लेते हैं तो जो Coca Cola होता है उसमें Phosphoric Acid पाया जाता है जिसका नाम cuts the flavor है जो आपको help करता है इतनी जादा सूगर को ट्रिंक करने में क्या आपको पता कि Coca Cola को Heroine से भी compare किया जाता है मतलब फिल्म वाली Heroine नहीं Heroine वो मतलब जो गांजा जो नसा होता है वो वाला Heroine तो Coca Cola पीने के 20 मिनदे बाद तो जैसे ही आप Coca Cola पीएंगे उसके 20 मिनदे बाद जितने भी सूगरह आपने अपनी body के अंदर ली बहुत ज्याद़ सूगर ले लिया आपने वो तो मैंने पहले ही बता दिया करें के सर जाएगा वहां पर बरने लगेगा और जब ब्लाड विसल्स में फैट बरने लगेगा तो क्या होगा हमारा ब्लाट अच्छे से फ्लो नहीं हो पाएगा ब्लड प्रसर बढ़एगा ultimately हो जाएगी जिसके काराण हमारी पूपिल जो हो Γपो डीयुट होने लगेंगी ऐसे क्या हो इसे सीधा मैं आपको समझाओ Varma के बंदोने लगेंगी इससे क्या होगा कि 90 से हमारा बलैंगे और बलड प्रेसर बढ़ने से क्या होगा आपको पता होगा रहाज फैसे वह एकड़गर बहुत आरहर प्राई से और उसके बाद डाल 궁금 by सर बढनी लगता है और मैंने जैसे अभी प्रूफ कर दिया कि blood pressure is equal to heart attack, heart attack is equal to death, this implies coca-cola is equal to death, coca-cola पीने के 45 मिनट बाद, तो जैसे ही आप coca-cola पीएंगे उसके 45 मिनट बाद, मतलब 40 मिनट प्लस 5 is equal to 45 मिनट बाद, आपके brain में बहुत ज़्यादा amount में dopamine बनने लगेगा, dopamine क्या होता है, जो आपको pleasure और reward देता है, for example, आपने बहुत ही ज़्यादा मेहनत की और exam दे के आया, और exam दिया बहुत ही अच्छे marks आएं, उस marks की जो खुसी होगी जो pleasure मिलेगा, वो किसके करण मिलेगा, dopamine के करण मिलेगा, तो dopamine से हमें खुसी और pleasure मिलता है, अब यहाँ पे कुछ लोग कहेंगे dopamine निकल रहा हमको खुसी मिल रही, अच्छा है, अच्छा है, पर देखिए, आपने exam पास किया, मेहनत करके dopamine निकला, खुसी मिली, पर अगर आप बिना किसी महनत के हमारे brain से dopamine सिक्रेट करेंगे, तो आपको लगेगा कि ये पर्टिकुलर काम करने से, बिना किसी महनत के मुझे dopamine मिल रहा है, और जब आपको पता चल जाएगा, कि बिना किसी काम के dopamine निकल रहा है, तो यह आपका नशा बन जाएगा, यह Coca Cola को Heroine से compare किया जाता है और ऐसे ही हमें नसों के भो आद़त लगती है क्योंकि बिना किसी मैनद के dopamine जो निकलता है सीधा सा logic है आप समझ जाये Coca Cola पीने के एक घंटे बाद, Coca Cola पीने के ऐक घंटे बाद ही आपılar और अपको urinate करने important nutrients वो सारे बरबाद हो जाएंगे और वो nutrients पता है आपको कहां use होते हैं वो आपकी bones को और आपके दांतों को मजबूत करने में लगते हैं तो अब सोचे 20-30 रुपए की 300 ml कोका कोला आपकी body में कितना ज्यादा harmful effect छोड़ देती है और कितनी ज्यादा जानलेवा होती है हमारे लिए तो अगर आप अपने दिल दिमाग दात हड़ियों सभी चीजों का खयाल रखना चाहते हैं तो कोका कोला पीना कम कर दीजिए बंद दे सकते हैं तो जब तक अगले वीडियो नहीं आती आप इस चैनल की दूसरी वीडियो को देखे कुछ नया जान और सीख सकते हैं तिल दर नेक्स वीडियो थैंक्स फो वाचिंग